नादरीन और यहां बहुत ही तेमिदार एस पी तियार होने जा रही है। और हम बना रहें आपके लिए बहुत ही जबदस मसाला डोसा मसाला डोसा बनाने के लिए बेसिकली, सबसे पहले तो हम दोसा कैसे बनेगा इसके उपर हम डिसकस कर लेते हैं यहां पर मेरे पास better है अच्छा इसकी quantity जो है कैसे हम calculate करेंगे सबसे main मसला यह तो तीन कप अगर आपने rice लिये हैं कच्छे चावल जिसको कहते हैं तीन कप अगर आपने चावल लिये हैं तो एक कप जो है इसमें माश की डाल डलती है और थोड़ा सा नमक इसमें डालते हैं लेकिन इसे खमीरा करना जरूरी है कम असकम आप 6-8 घंटे इसे बहार रखेंगे यह खमीरा होना जरूरी है तब जाकर यह डोसा आपका अच्छा तयार होता है ठीक है तो मतलब यह हुआ कि आप अगर डोसा बनाना चाहते हैं तो पहले तो आपने तीन कप चावल ले लिय अलग-अलग दोनों को भले भीगो लें भीगोने के बाद इसे आप जब यह थोड़ा था कलर इसका चैज हो जाए उसके बाद इसको मशीन में डाल कर पीस ले अच्छी तरह से फिर दोनों को मिक्स कर लें आपस में और इसके अंदर थोड़ा था नमक शामिल करेके इसे आप राद को छोड़ने शुबहार आपने वनाना राआ यह आपने बनाना आ biz नितार चाहिए होता है उसके बाद इसको आपने जैसे हम चैपांकेक कि बनाते उस इसके लिए एक बनाने जा रहा हूँ। और बनेगा मुटलिफ चीजों के साथ मीक्स करका। थोड़ा साम हैं मैं ओए ले लिया और लिया और इसके अंदर में डालूं कड़ीपत्ता तकरीबन आठ से दस कड़ीपत्ता मैंने डाल दिया थोड़ा सा राइदाना एक चाय के शमच डाल दिया और इसके साथ मैं इसमें डाल लूँ है चिकन भी डाल सकते हैं आलू का भी बना सकते हैं जरूरी नहीं इट कर रहा हूं एक पाऊ के करीब और इसको हमने मिख्स कर लेना है पका लेना है जब तक यह इसका कलर शेंगनी हो जाते है हमारे पास यहां पर चिकन हमने कड़ी पत्ता और राइदाना डाला चिकन बूल लिया अदर अदरक लेसन का पेस्ट हमने एट कर दिया इसको हमने पकाया फुड़ा अब मैं इसमें मसाले अट कर रहा हूँ कुटी भी लाल मच जड़ चाय का चबमच आदा चाय का चबमच हल्दी है नमक हजब जरूवत है और लिया पावडर रहा जीरा पाव्डर है एग चाय का चबमच और यहां पर मेरे पास है काली मिज़ चीक है और इसको हमने करना है मि और इसके बाद जब यह मसला मिकस हो जाए उसके बाद मैने इसमें डाल देना है अलू आलू मेरे बास बॉल्ड हुए में तकरीवर दो बड़े आलू है। बॉल्ल आलू हमने इसमें आट कर दिया। और इसे इसी मसाले के साथ हमने अच्छा सक्षक बनाना है इसको गीला नहीं रखना यहां जब आपका पैन अच्छी तरह से गरम हो जाए इसको चेक करने का तरीका ही आया है कि एक प्याले के अंदर पानी ले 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 और थोड़ा सा ओईल डाले ठीक है इसको आप मिक्स करें है और हलका सा ठीटा मारे इसका अपर इस्ता गरम होना चाहिए ठीक है अच्छी तरह से गरम बेलकुल करमा गरम ठीक है फिर दुबारा से चक कर लेते हैं जब यह गरम अच्छी तरह से हो जाए उसके बाद आपने इस पर बैटर को अच्छी तरह पहले मिक्स किया और यह बेटर कैसा है तोड़ा सा ओराइट कर देंगे और एक तरफ से अच्छी तरह से पक्षाड़ने दें ठीक है जब तक ये उपर से बिलकुल ड्राइ ना हो जाए खुश ना हो जाए तो इसको आपने बिलकुल छेड़ चाड़ने करनी है और इसको पकी तरह से पकने देना है उपर से खुश्क हो जाना चाहिए ताके ये फिर जो दोसा होता है असल में इसको एकी तरह से पकाया जाता है तो तरह से नहीं पकाया जाता है तो पकने दें अच्छी तरह से जब ये बिल्कुल ट्राय हो जाएगा हलके हलके से साइडों से ब्राउन ब्राउन नजर आने लगेगा किनारियां ठीक है न उसके बाद ये दोसा आपका फाइनली तैयार हो चुका होगा ठीक है ये जरा इसके अजर आपने ख्याल रखना है और वैसे तो मोटे तवे पे बनाना है लेकिन मजबूरी है कि एक तो हर घरे में तर्वा होता नहीं ठीक है और अब हमने कुछ न कुछ इसकी टेकनीक तो लडानी थी तो मैंने का चलें आप लोगों के लिए खुछ फ्राइपान पे आज मैं ट्राइ करके देखता हूँ मैंसले के मेरे अपने पास घर पर जोना मोटा तवा है मौजूद इतना बड़ा तवा जिसके अदर वो कटा कट बनाते ना वह वाला तवा मैंने खरीद के पहले से रखा हूँ अच्छ जब यह हलका हलका सा किनारे इसके वह होने लगें तो हलका सा ओल इसमें आट कर दें ड्री एसमें हम मसाला डालने अवह दोस्रेखे अंडर यह देख लिए इस तरफ हो ऑर इसको मम पलड़ देंगे ठीक है हलके हाँ से ठीक है इस तरह से यह देखने बिलकुल आराम आराम से इसको पल्टेंगि कि हमारे पास कॉलर्र हैं नादिया कहां से हैं एधियों ये देखिये, बिल्कुल ऐसे विजरा कैमरे में दिखा दें, ये बिल्कुल ऐसे करके दोसा हमारा फाइनली तैयार हो गया, पकने दें इसको, जल्द बाजी मत कीजिएगा भी मैंने, कॉल के चकर गरेंदर जल्द बाजी में एक को मैंने खराब कर दिया, ठीक है, अब ये हम झाल